सफल होने की आपकी संभावना इस बात पर निर्भर करती है कि आप इसे कितना अधिक पाना चाहते हैं दोस्तों एफर्ट्स ही हैं कि विनर और लूजर को अलग लग करते हैं आप हर दिन क्या करते हैं वही आपके भवश्य का फैंसला करेंगे आप अपने जीवन से क्या चाहते हैं इसका फैंसला आपको आज करना होगा ठके हुए होना कड़ी मेहनत के बराबर नहीं होता है आप में से अधिकांश का दावा है कि आप ठके हुए हैं क्योंकि आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं आपके सफलता इस पर निर्भर करती है कि आप ठके हुए होने के बाद भी कितनी महनत करते हैं जब आप ठक जाते हैं, बस यही वो समय है जब असली काम शिरू होता है फेलियर ही तो हैं, मिस्टेक्स होती हैं लेकिन उनके बिना आप कैसे आगे बढ़ सकते हैं? आपके भीतर जीतने की भूख होनी चाहिए, बहुत ही जोर की भूख यदि आप एवरेस से बहतर चाहते हैं, तो आपको एवरेस से ज्यादा कड़ी महनत करनी होगी यदि आप महानता चाहते हैं, आपका प्रियास महान से बड़ा होना चाहिए भवश्य में सफलता की गारंटी के लिए आज आप कितना एफ़र्ट्स करेंगे ये सब केवल फिजिकल एफ़र्ट्स के बारे में नहीं है ये सीखने के लिए आपके द्वारा किये गए प्रियासों के बारे में है बढ़ने के लिए आप किस तरह के प्रियास करते हैं समाधान खोजने के लिए आप जो एफ़र्ट करते हैं एक बेहतर व्यक्ति बनने के लिए आपने जो एफ़र्ट किया है दूसरों के मदद करने के लिए आपने जो प्रियास किया है आप अपने आसपास कितने अन्य लोगों को प्रभावित करते हैं आज के दिन किया गया प्रतेग बेहतर प्रयास आपके सर्वोत्तम भुष्य के शणों का निर्मान करेगा अपने और से सभी तरह का पूरा एफ़र्ट करें सफन होने की आपकी संभावना इस बात पर निर्भर करती है कि आप इसे कितना अधिक चाहते हैं याद रखें आपके एफ़र्ट्स आपकी सफलता की संभावनाओं को निर्धारित करते हैं